rajkumar kohli एक प्रमुख भारतीय फिल्म निर्देशक थे, जिन्हें हिंदी फिल्म उद्योग में उनके योगदान के लिए जाना जाता है। 14 सितंबर 1930 को जन्मे, उन्होंने सिनेमा की दुनिया में अपने काम से महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। कोहली का करियर कई दशकों तक चला और उन्होंने अपनी अनूठी कहानी कहने और निर्देशन कौशल से एक अमिट छाप छोड़ी। प्रारंभिक जीवन और कैरियर की शुरुआत। rajkumar kohli का जन्म Lahore, ब्रिटिश भारत, अब Pakistan में में हुआ था और उनके शुरुआती वर्षों में कहानी कहने और दृश्य कला के प्रति जुनून था। फिल्म उद्योग में उनकी यात्रा 1960 के दशक में शुरू हुई, जहां उन्होंने फिल्म निर्माण के प्रति अपने विशिष्ट दृष्टिकोण से अपनी एक अलग पहचान बनाई। Filmography और योगदान। कोहली की Filmography व्यापक है, जिसमें विविध प्रकार की शैलियां शामिल हैं, जो एक निर्देशक के रूप में उनकी बहुमुखी प्रतिभा को दर्शाती हैं। उन्हें कई फिल्मों का निर्देशन करने के लिए जाना जाता था, जो अक्सर एक्शन और थ्रिलर शैलियों की ओर झुकाव रखती थीं। उनके कुछ उल्लेखनीय कार्यों में नागिन 1976, जानी दुश्मन उन्नीस सौ उनासी और नौकर बीवी का उन्नीस सौ तिरासी शामिल हैं। उनकी फिल्मों में अक्सर कलाकारों को शामिल किया जाता था और वे अपने मनोरंजन मूल्य के लिए लोकप्रिय हो गईं। सहयोग और सफलता। अपने पूरे करियर के दौरान कोहली ने कई प्रसिद्ध अभिनेताओं और अभिनेत्रियों के साथ सहयोग किया और फिल्म उद्योग के भीतर स्थायी रिश्ते बनाए। व्यावसायिक रूप से सफल फिल्में बनाने की उनकी क्षमता ने उन्हें पहचान दिलाई और वे एक लोकप्रिय निर्देशक बन गए। कोहली की फिल्में उनकी मनोरंजक कहानियों, आकर्षक संगीत और यादगार संवादों के कारण प्रसिद्ध थीं, जिससे वह दर्शकों के बीच पसंदीदा बन गए। पारिवारिक और व्यक्तिगत जीवन। rajkumar kohli का निजी जीवन अपेक्षाकृत निजी था, लेकिन उन्हें एक घनिष्ठ परिवार के रूप में जाना जाता था। फिल्म उद्योग में उनका योगदान उनके निर्देशन कौशल से परे था, क्योंकि उन्होंने अपनी कई परियोजनाओं के लिए स्क्रिप्ट का निर्माण और लेखन भी किया था। अपनी कला के प्रति कोहली का समर्पण और गुणवत्तापूर्ण सिनेमा देने की प्रतिबद्धता उनकी फिल्मों की सफलता में स्पष्ट थी। परंपरा। rajkumar kohli की विरासत उनके सिनेमाई योगदान के माध्यम से जीवित है। उनकी फिल्में उनके मनोरंजन मूल्य और सांस्कृतिक महत्व के लिए याद की जाती हैं और सराही जाती हैं।
हिंदी सिनेमा की कहानी को आकार देने वाले निर्देशक के रूप में उद्योग पर कोहली का प्रभाव प्रभावशाली बना हुआ है। मृत्यु और कारण। rajkumar kohli ने 17 अक्टूबर 2023 को फिल्म उद्योग में एक खालीपन छोड़कर अंतिम सांस ली। उनकी मृत्यु का सही कारण तुरंत जनता को नहीं बताया गया। उनके निधन की खबर पर फिल्म बिरादरी ने शोक व्यक्त किया और कई लोगों ने भारतीय सिनेमा में उनके बहुमूल्य योगदान के लिए आभार व्यक्त किया। अंतिम विचार। फिल्म निर्माण की दुनिया में rajkumar kohli की यात्रा भारतीय सिनेमा के इतिहास में एक दिलचस्प अध्याय बनी हुई है। मनोरंजक और प्रभावशाली कहानी कहने के माध्यम से दर्शकों से जुड़ने की उनकी क्षमता ने एक सम्मानित निर्देशक के रूप में उनकी जगह पक्की कर दी। जैसे जैसे फिल्म उद्योग विकसित हो रहा है, rajkumar kohli का काम सांस्कृतिक कथाओं को आकार देने में कहानी कहने की स्थायी शक्ति की याद दिलाता है।